हेलो दोस्तो मैं विजय सोलंकी और आप देख रहे हैं सम्टिंग को फेवरेटिंग की जिस्टारकेट टुटोरियल्स इन हिंदी सीरिस यह है जिस्टारकेट टुटोरियल सीरिस का सेकंड वीडियो इसमें हम आपको ओवर्यू देंगे बेजिक ड्रोइंग कमाड्स की तो कौ करता है चलो देखते हैं तो आप लाइन कमाड्स क्लिक करके चालू कर सकते हैं या लाइन टाइप करके एंटर दबाएंगे तो भी यह कमाड्स चालू होगा तो यह आपको पुछता है फर्स्ट पॉइंट कौन सा देना है फिर पुछता है सेकंड पॉइंट कौन सा देना ह आप Angle Final कर सकते हो, Length Final कर सकते हो, अगर आप दबाते हो, तो Length Final कर सकते हो. तो इस पас Length लिखोगे तो उतनी Length की यह Line जिस Direction में आपको Curlsor जाएगा उस Direction में बनायेगा. इंगल Final करते हो, तो आपको उसी Angle में Line खीचेगा. तो इस तरह से आप line बना सकते हो, line common defects, दूसरा है आपका Brilliant प्रॉली लाइन में आप continuous line बना सकते हो, अगर आप देखो गया प्रिछली बाद करें देख नहीं, वह टूटी टूटी line है, और हमने जो line, polyline से बनाई है वह सब जूड़ी हुई lines, इस commands बारे में हम details hadp huis,णा करें की जरूरत है वो है circle command circle circle enter करके आपको center point select करना है और उसका radius देना है आप circle बना सकते हैं circle में आपको बहुत चार options मिलते हैं जिस तरीके से आप circle बना सकते हैं फिर हैं हमारा rectangle command rectangle rectangle command से आप कोई भी लंब चोरस या चोरस बना सकते हैं इस command को चालू करने के लिए आपको polyline में नीचे के arrow पे क्लिक करने हैं और rectangle select रहना है और rotated rectangle भी आप बना सकते हो आप देखोगे तो पहली जो दो line select की उसी angle से आप rectangle बना रहा है फिर है polygon polygon से आप कितनी भी dimensions का polygon बना सकते हो rectangle यानि की चार डाइम चार बाजू वाला पोलीगन अगर हमको त्रिकोन बनाना है तो तीन डालना है और select करना है इंटर अप्शन आई और आप देखोगे कि एक त्रिकोन तैयार है डीटेल में इसके बारे में हम बात में चल्चा करेंगे next basic drawing command है arc कोई भी arc बनाने के लिए आपको इसका यूज करना है अगर आप देखोगे तो पहला point second point और third point इसमें आया था आर्क select किया first point second point और third point पूछ रहा है इस first के इसाब से आप आर्क बना सकते हो बहुत सरा अलग option से हो जिसके बारे में हम डीटेल में बात में चल्चा करेंगे फिर है आपका ellipse first point second point और आप ellipse बना सकते हैं अब है आपका multiple points इसलेक्ट कीजिए दहां दहां आप डालेंगे आप देखोगे कि डोट्स बन रहे हैं तो वह points से आपके किस तरह से आप multiple commands multiple drawing के objects जैसे के line circle point ellipse polygon rectangle बना सकते हैं सभी commands के बारे में डीटेल में चल्चा हम आगले वीडियो में करेंगे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इसको like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक share कीजिएगा थाकि हम यह से बहुत सरे वीडियो बना सकते हैं थेंक्यू